Hello students, आज हमको सिखाएंगे English grammar में shall be और will be का उपयोग shall be और will be का उपयोग हम सब करते हैं जब क्रिया के अंत में गा, गे, गी लगा रहते हैं जैसे हम जाएंगे, वहाँ खेलेगा, सीतनाचेगी, वहाँ दोड़ेगा इस तरह से जब सेंटेंस होता है, तो हम shall be और will be का उपयोग करते हैं shall be का उपयोग I और व के साथ करते हैं और will be का उपयोग he, she, eat, किसी भी नेम रथा you और दे के साथ करते हैं फर अग्जांपल, नवीन उपस्थीत रहेगा, इस इंग्लिश में कहेंगे, नवीन विल बी अवेलेबल, हम क्रिकेट खेलेंगे, इस इंग्लिश में कहेंगे, we shall be play cricket, वह एक दिन महान व्यक्ति बनेगा इस इंग्लिश में कहेंगे he will be a great man one day, मै कल दिल्ली जाओंगा, इस इंग्लिश में कहेंगे, I shall be go to Delhi perhaps tomorrow शाव भ़ोट गर्मी होगी, इस इंग्लिश में कहेंगे, it will be very hot tomorrow इट विल बेरी होट तुमारू इंग्लिश दिखने के हमें फॉलो करें और हमार यूटूब चैनल इंग्लिश दिखने के हमें साउ जरूर सब्सक्राइब करें